नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं भारत सरकार की ओर से किसानों के लिए छह रबी फसलों की msp प्राइस बढ़ा दी गई है भारत सरकार की ओर से। यानी भारत सरकार की ओर से किसानों के लिए दीपावली का तोहफा दिया है छह रबी फसलों की msp बढ़ाकर। तो आज हम बारीकी से समझेंगे 2024-25 में क्या रेट में भारत सरकार ने खरीदी की, अब आने वाली 2025-26 में क्या रेट में जो है खरीदी करेगी भारत सरकार। तो चलिए इस वीडियो में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं एक चार्ट बनाकर आपको बताने जा रहा हूँ कितनी जो है प्राइस बढ़ाई गई है भारत सरकार की ओर से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है रबी विपणन सीजन 2025-26 के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी msp में वृद्धि की गई है भारत सरकार की ओर से। तो चलिए इस चार्ट के माध्यम से जानते हैं क्या प्राइस है फसलों की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर फसल लिखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं msp 2024-25 लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा है msp 2025-26। और यहाँ पर जो वृद्धि की गई है, कितनी वृद्धि की गई है यहाँ पर वो लिखी हुई है। तो चलिए जानते हैं। पहले नंबर पर है गेहूं। गेहूं की जो प्राइस थी 2024-25 में भारत सरकार द्वारा खरीदी की गई की जा रही थी दो दो हज़ार दो सौ पिछहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी की जा रही थी भारत सरकार की ओर से, लेकिन इसे बढ़ाकर 2025-26 में चौबीस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी। अगर इसकी वृद्धि की बात करें तो एक सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है। वहीं बात करते हैं जौ। जौ की जो msp प्राइस थी 2024-25 में एक हज़ार आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी कर रही थी भारत सरकार, लेकिन इसे बढ़ाकर 2025-26 में एक हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो एक सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है। वहीं बात करते हैं चना। चना की जो msp प्राइस में खरीदी कर रही थी भारत सरकार, वो पाँच हज़ार चार सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी कर रही थी, लेकिन इसे बढ़ाकर 2025-26 में पाँच हज़ार छः सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो दो सौ दस रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है भारत सरकार की ओर से। अब मसूर की बात करते हैं। मसूर जो है 2024-25 में भारत सरकार की ओर से खरीदी की जा रही थी, वो छः हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी की जा रही थी, लेकिन इसे भी बढ़ाकर 2025-26 में छः हज़ार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो दो सौ पिछहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है।
वहीं रेपसीड और सरसों सरसों की जो msp प्राइस 2024-25 में भारत सरकार द्वारा खरीदी कर रही थी वो पाँच हज़ार छः सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी कर रही थी, लेकिन इसे बढ़ाकर 2025-26 में पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है। वहीं बात करता हूं मैं कुसुम कुसुम की जो msp प्राइस 2024-25 में थी वो पाँच हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी कर रही थी, लेकिन इसे बढ़ाकर पाँच हज़ार नौ सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी करेगी 2025-26 में। अगर इसकी बढ़ोतरी की बात करें तो एक सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा दिया गया है। तो किसान भाइयों, इसी तरह के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और वीडियो अच्छी नहीं लगे तो डिसलाइक जरूर करें।